जय हिंद प्यारे साथियों, रोजगार विद अजय यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं ARMY PUBLIC SCHOOL में जो पीजीटी, TGT और पीआरटी की वैकेंसियां निकली हुई हैं। तो हमारे दिमाग में क्वेश्चन रहता है कि ARMY PUBLIC SCHOOL में यदि हम पीजीटी, TGT या PRT Teacher बन जाते हैं तो हमारी सैलरी कितनी रहेगी। ये हमारा एक सबसे बड़ा क्वेश्चन रहता है। और ध्यान रहे, यही क्वेश्चन होता है जो हमें मोटिवेट करता है, हमें इंस्पायर करता है पढ़ने के लिए। ठीक है, तो यहाँ पर मैं जो सैलरी की बात करने वाला हूँ वो सैलरी स्लिप 2022 के अकॉर्डिंग बात करने वाला हूँ। यहाँ पर मैं सभी के सभी अलाउंसेस के बारे में बात करूँगा, डीए, एचआरए, इसके अलावा जो भी अदर अलाउंस मिलते हैं, एनपीएस कितना करता है, जीआईएस कितना करता है, इन सभी के बारे में बिल्कुल टोटली ऑथेंटिक डाटाओं के साथ मैं यहाँ पर बात करने वाला हूँ। ठीक है, पीजीटी, TGT और पीआरटी तीनों को मैं कंबाइन करके, साथ ही साथ यदि आपका मेन टारगेट है गवर्नमेंट जॉब लगना, आपका टारगेट है सरकारी नौकरी पाना, तो आप प्लीज़ एक बार इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से मैं पूरे भारत में यदि कहीं भी कोई भी सरकारी नौकरी से संबंधित नोटिफिकेशन निकलता है तो मैं सबसे पहले आपको अपडेट करूंगा। तो हम ARMY PUBLIC SCHOOL की सैलरी के बारे में बात करने वाले हैं। देखो, सबसे पहले एक एक चीज़ को लेके चलते हैं, पीजीटी, TGT और पीआरटी। ARMY PUBLIC SCHOOL के अकॉर्डिंग यदि हम ग्रेड पे की बात करें तो पीजीटी है जो अड़तालीस सौ ग्रेड पे की नौकरी होती है, TGT छियालीस सौ ग्रेड पे की नौकरी है और पीआरटी बयालीस सौ ग्रेड पे की नौकरी है। पे स्केल के बारे में मैं बात करूं तो पीजीटी का पे स्केल रहता है तिरानवे सौ रुपये से लेकर चौंतीस हज़ार आठ सौ रुपये तक, TGT का पे स्केल रहता है तिरानवे सौ लेकर चौंतीस हज़ार आठ सौ तक और पीआरटी का पे स्केल रहता है वो तिरानवे सौ से लेकर चौंतीस हज़ार आठ सौ तक। ध्यान रहे, पे स्केल है जो पीजीटी, TGT और पीआरटी तीनों का बिल्कुल एक बराबर रहता है। ठीक है, अब हम शुरुआत करते हैं बेसिक पे के बारे में। जो देखो बेसिक पे पीजीटी का जो बेसिक पे होता है वो होता है सैंतालीस हज़ार छः सौ रुपये से लेकर एक लाख इक्यावन एक सौ रुपये तक। TGT का जो बेसिक पे होता है वो होता है चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये तक। और पीआरटी का बेसिक पे रहता है पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये तक। ये होता है इनका बेसिक पे। अब हम बात करते हैं सैलरी की शुरुआत की, इनको सैलरी कितनी कितनी मिलती है और कैसे मिलती है, बिल्कुल डिटेल से बात करते हैं। देखो बेसिक पे पीजीटी का जो बेसिक पे रहता है, पहले महीने की मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ पर किसी तरीके का कोई प्रोबेशन पीरियड नहीं लगता, डायरेक्टली आपके पहले महीने से आपकी जो ऑथेंटिक सैलरी है वो शुरू हो जाती है। तो पीजीटी में बेसिक पे रहता है सैंतालीस हज़ार छः सौ रुपये, TGT में बेसिक पे रहता है चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये और पीआरटी में बेसिक पे रहता है पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये। तो पीआरटी का बेसिक पे पैंतीस हज़ार चार सौ, TGT का बेसिक पे चौवालीस हज़ार नौ सौ और पीजीटी का बेसिक पे रहता है सैंतालीस हज़ार छः सौ रुपये।
अब हम बात करते हैं डीए। देखो डीए का यहाँ पर एक अलग फंडा होता है। जो ARMY PUBLIC SCHOOL होती हैं इनमें डीए और एचआरए दोनों का एक अलग से फंडा होता है। देखो जो डीए होता है ना, सेंट्रल गवर्नमेंट में जितना डीए मिल रहा है उसका अस्सी परसेंट मिलता है यहाँ पर, ठीक है। सेंट्रल गवर्नमेंट में फिलहाल में चौंतीस परसेंट डीए है, तो आपको उसका केवल अस्सी परसेंट मिलेगा। तो यदि हम बत्तीस सॉरी चौंतीस जो आपको फिलहाल में सेंट्रल गवर्नमेंट डीए प्रोवाइड करवा रहा है उसका यदि हम अस्सी परसेंट निकालते हैं तो सत्ताईस पॉइंट दो परसेंट वैल्यू निकल कर आती है, ठीक है ना। तो ARMY PUBLIC SCHOOL में जो डीए होता है वो सेंट्रल गवर्नमेंट में जितना डीए प्रोवाइड करवाती है उसका केवल अस्सी परसेंट ही मिलता है यहाँ पर। तो आपको यहाँ पर डीए कितना मिलेगा, सत्ताईस पॉइंट दो परसेंट मिलेगा। यदि हम चौंतीस परसेंट का अस्सी परसेंट निकालते हैं तो सत्ताईस पॉइंट दो परसेंट निकलता है। तो देखो प्यारे साथियों, यदि आप पीजीटी टीचर बनते हैं, चाहे TGT बनो और चाहे पीआरटी बनो, आपका डीए यहाँ पर रहेगा सत्ताईस पॉइंट दो परसेंट, जिसको मैं एक रेंज में लेके चल रहा हूँ सत्ताईस परसेंट के में, ठीक है। तो पीजीटी का डीए हो जाता है बारह हजार आठ सौ बावन रुपये, TGT का डीए हो जाता है बारह हजार एक सौ तेईस रुपये और पीआरटी का डीए हो जाता है पचानवे सौ अट्ठावन रुपये, ठीक है। अब यहाँ पर हम बात करें एचआरए। देखो एचआरए का भी एक अलग से फंडा होता है। जो सेंट्रल गवर्नमेंट जितना एचआरए प्रोवाइड करवाती है उसका पचास परसेंट एचआरए मिलता है यहाँ पर। अब इसमें क्या है कि जो central government X Y Z तीन कैटेगरी में डिवाइड कर रखी है, नौ परसेंट, अट्ठारह परसेंट और सत्ताईस परसेंट, ठीक है। सेंट्रल गवर्नमेंट इस तीन रेंज में एचआरए प्रोवाइड करवा रही है प्रेजेंट टाइम में सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉय को। तो यहाँ पर आपका जो एचआरए है वो इसके अकॉर्डिंग काउंट होगा सत्ताईस परसेंट के अकॉर्डिंग। तो चाहे आप पीजीटी टीचर हो, चाहे TGT हो और चाहे पीआरटी हो, आपको तेरह पॉइंट पाँच परसेंट यहाँ पर एचआरए मिलेगा। कितना? तेरह पॉइंट पाँच परसेंट एचआरए मिलेगा, फिफ्टी परसेंट ही मिलेगा एचआरए। तो यदि मैं पीजीटी टीचर की बात करूँ तो उनको मिलता है चौंसठ सौ छब्बीस रुपये का एचआरए मिलता है। TGT टीचर को छः हज़ार इकसठ रुपये का एचआरए मिलता है और पीआरटी टीचर को चार हज़ार सात सौ उन्यासी रुपये का एचआरए मिलता है, ठीक है। इसके अलावा एक ईपीएफ नाम से और एक्स्ट्रा Allowance मिलता है इनको, जो तीनों को बिल्कुल अट्ठारह सौ अट्ठारह सौ रुपये मिलता है, ठीक है। TGT, PGT और पीआरटी तीनों को ईपीएफ Allowance मिलता है अट्ठारह सौ अट्ठारह सौ रुपये का। इस तरीके से इनकी ग्रोस सैलरी बनती है, पीजीटी टीचर की बनती है अड़सठ हजार छः सौ अठहत्तर रुपये, TGT टीचर की बनती है चौंसठ हजार आठ सौ चौरासी रुपये और PRT टीचर की बनती है इक्यावन हजार पाँच सौ सैंतीस रुपये। ये क्या बनता है इनका ग्रोस सैलरी बनता है। अब इसमें होता है डिडक्शन। यहाँ पर डिडक्शन आपके दो होते हैं, एक होता है एनपीएस का डिडक्शन और दूसरा होता है जीआईएस का।
जो एनपीएस का डिडक्शन होता है, जितना अमाउंट एनपीएस का आपके मंथली कटेगा उतना ही गवर्नमेंट अपनी तरफ से मिलाएगी, उसमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा मिलाती है। देखो आपका दस परसेंट कटता है तो गवर्नमेंट लगभग बारह परसेंट अपनी तरफ से मिलाती है। यहाँ पर ये एक पॉजिटिव पॉइंट होता है। आपका एनपीएस, आपका डीए और आपकी जो बेसिक सैलरी है उन दोनों को मिलाकर और उसका जो दस परसेंट होता है वो हर महीने का आपका एनपीएस कटता है, ठीक है। अब जितना दस परसेंट आपका एनपीएस कट रहा है और बारह परसेंट गवर्नमेंट अपनी तरफ से आपके एनपीएस अकाउंट में ऐड करती है, यहाँ पर दो परसेंट एक्स्ट्रा आपको एनपीएस मिलता है, ठीक है। सपोज that आपका पाँच हजार, पचास हजार आपका डीए और बेसिक सैलरी दोनों को मिलाकर बना, ठीक है, इसका दस परसेंट एनपीएस कटेगा आपका पाँच हजार रुपये। अब इसमें दो परसेंट एक्स्ट्रा और गवर्नमेंट मिलाएगी, मतलब इसका बारह परसेंट निकालो तो इसका बारह परसेंट होगा छः हजार। तो पाँच हज़ार तो आपका एनपीएस कटा और छः हज़ार गवर्नमेंट आपकी नी तरफ से मिलाएगी। टोटल ग्यारह हज़ार रुपये मंथली आपके एनपीएस अकाउंट में ट्रांसफर कर दिए जाएंगे। जब आप रिटायरमेंट लेके आओगे तो विद गवर्नमेंट जो बैंक जो इंटरेस्ट प्रोवाइड करवाता है उस इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग आपको विद इंटरेस्ट कंप्लीट आपका जो अमाउंट है वो रिटायरमेंट के समय आपको प्रोवाइड करवा दिया जाएगा, ठीक है। तो एनपीएस पीजीटी का कटता है पाँच हज़ार नौ सौ पिचासी रुपये, TGT का कटता है पाँच हज़ार सात सौ दो रुपये और पीआरटी का कटता है चार हज़ार चार सौ पचानवे रुपये। जीआईएस की हम बात करें तो तीनों के एक सौ साठ रुपये कटता है, ये एक इंश्योरेंस का अमाउंट होता है, ठीक है। तो इस तरीके से यदि मैं सभी के सभी डिडक्शन को निकाल दूं, ठीक है, तो आपकी नेट सैलरी जो पहले महीने में आपके अकाउंट में ट्रांसफर होगी वो होगी, यदि आप पीजीटी टीचर बनते हो तो बासठ हज़ार पाँच सौ तैंतीस रुपये, TGT टीचर बनते हो तो उनसठ हज़ार बाईस रुपये और यदि PRT Teacher बनते हो तो छियालीस हज़ार आठ सौ बयासी रुपये मंथली आपके अकाउंट में ट्रांसफर होंगे पहले साल में, ठीक है। ध्यान रहे ये सैलरी आपकी केवल बारह महीने तक रहेगी। उसके जस्ट बाद में नेक्स्ट ईयर से आपका जो बेसिक सैलरी है वो तीन परसेंट बढ़ जाएगा, ठीक है, पहला इंक्रीजमेंट। दूसरा इंक्रीजमेंट, जो डीए है वो गवर्नमेंट हर साल में दो बार बढ़ाती है, तो एवरेज डीए बढ़ता है तीन परसेंट के अप्रोक्स, ठीक है। तो हर साल आपका डेढ़ परसेंट, तीन परसेंट डीए बढ़ेगा तो उसका अस्सी परसेंट निकालोगे तो दो पॉइंट कुछ परसेंट आपका हर साल डीए बढ़ेगा, प्लस में तीन परसेंट हर साल आपका बेसिक सैलरी बढ़ेगा और इस तरीके से आपकी सैलरी इंक्रीज होती जाएगी। साथ ही साथ जैसे जैसे आपको प्रमोशन मिलते जाएंगे आपकी सैलरी भी बढ़ती जाएगी, आपके प्रमोशन भी होते जाएंगे और ये रहेगा सेम।
तो देखो मैं बता दूं आपको पहली साल में कितनी सैलरी मिलने वाली है। PGT टीचर को पहली साल की सैलरी मिलेगी पिछले सात लाख पचास हज़ार तीन सौ छियानवे रुपये। TGT टीचर को पहली साल की सैलरी मिलेगी सात लाख आठ हज़ार दो सौ चौंसठ रुपये और PRT Teacher को पहले साल की सैलरी मिलेगी पाँच लाख बासठ हज़ार पाँच सौ चौरासी रुपये। ठीक है, तो इस तरीके से ये आपको एक बहुत ही शानदार अमाउंट मिलेगा। यदि आप किसी भी स्टेट गवर्नमेंट के एग्जाम में लगते हो, जैसे आप पटवारी बनते हो, राजस्थान पुलिस में लगते हो, तो भाई इस सैलरी तक पहुंचने में पाँच दस साल की नौकरी का टाइम लग जाता है। आप एलडीसी बनते हो ना, तो रिटायरमेंट के टाइम आपको इतनी सैलरी मिलेगी। तो बहुत गजब की सैलरी मिलने वाली है। और टीचर की पोस्ट है तो बहुत ज़्यादा वर्किंग लोड नहीं होता, बहुत ज़्यादा वर्क नहीं होता। आपको वहीं पर क्वार्टर प्रोवाइड करवाया जाएगा कैंपस में ही रहने के लिए। गवर्नमेंट, अ, आपका वो रहेगा, तो कैंपस में आपके मस्त तरीके से रहो, मस्त तरीके से पढ़ाओ, पता ही नहीं चलेगा कि आप घर पर रह रहे हो या फिर पढ़ाने के लिए जा रहे हो, क्योंकि घर से निकलते ही, अ, आपका क्वार्टर से निकलते आपका स्कूल और स्कूल से निकलते आपका क्वार्टर। ठीक है प्यारे साथियों, तो अब ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो, आपको मोटिवेट किया हो, आपको इंस्पायर किया हो, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, अपने सभी दोस्तों के साथ जरूर शेयर करो। बहुत बहुत धन्यवाद आपको देखने के लिए। Thanks bye मेरे प्यारे साथियों।